चलते चलते थक गए।
टांगों में दर्द हो रहा है। हाँ? टांगों में दर्द हो रहा है।
छह दिन हो गए, किसी की टूटी हुई साइकिल ली थी कि पाँच सौ रुपये टूटी साइकिल ली थी, आज वैसे ही चल रहे हैं।
हम पैदल चले जाएंगे, बस रोके ना हमें। अरे कुछ साधन नहीं करवा रहे तो पैदल तो जाने दो, मेरा बच्चा छोटा है, ढाई साल का रो रहा है।
gaon maati door तो है छोड़ आए, घर में भूखे भात लाने दूर आए। मोतियों सी आंसू रोती अम्मा मेरी, जाने कैसे मुन्ना मेरा रात खाए। शहर में हम बेसहारे, गांव मेरा घर पुकारे, कल क्या होगा सोचता दिल थम सा जाता रे। ये बीमारी जान लेती, काम छूटे घर उजाड़े, ये गरीबी हम जो जीते कम है क्या रे। gaon maati door तो है छोड़ आए, घर में भूखे भात लाने।
मेरे माँ बाप ये सोच रहे हैं मन में कि मेरा लड़का जिंदा है, क्यों मर गया, वो नहीं आ सकते, मैं नहीं जा सकता, जाने नहीं दे रहे। हम अपने माँ बाप के पास चले आए, बस यही बहुत है।
हमारे खाने पीने की दिक्कत आएंगी, पैसा नहीं है, पानी की दिक्कत आएंगी, सब चीज़ की दिक्कत आएंगी यहाँ पर ही।
धूप हो या हो घटा श्रम करते जाएं, देश के सपनों के हमने पथ बनाए। धूप हो या हो घटा श्रम करते जाएं, देश के सपनों के हमने पथ बनाए। देश तू है मान मेरा, दिल ये बोले हाथ जोड़े, मुश्किलों की इस घड़ी में तू सहारा रे। देश तू है मान मेरा, दिल ये बोले हाथ जोड़े, मुश्किलों की इस घड़ी में तू सहारा रे। gaon maati door तो है छोड़ आए, घर में भूखे भात लाने दूर आए।
मरना तो है, मगर इस इस मौत से तो ये मौत ठीक है, बच्चों की जान बच जाए अगर पहुंच गए तो ठीक है, नहीं तो मरना तो है।
मुश्किलों की
घर पहुँच गए तो बच भी सकते हैं, यहाँ तो मरे हैं, वैसे भी मरे हैं।
मुश्किलों की इस घड़ी में तू सहारा रे, मुश्किलों की इस घड़ी में तू सहारा रे।
पुलिस वाले बोलते हैं आप कैसे चल पाओगे, इतना ही बोलते और जाओ बोलते।
तो कोई मदद नहीं मिलती?
नहीं
सर, यही चाहते हैं कि हमें हमारे प्रांत पहुंचा दिए जाए सही सलामत। जितने भी सरकार रूल बताएगी, नियम बताएगी, हम लोग फॉलो करेंगे। लेकिन कोई नहीं सर, वोट लेने के बाद हाथ जोड़ेंगे, विनती करेंगे, मिन्नतें करेंगे, और जब जीत जाएंगे ना तो हम लोगों को जैसे युवाओं पे लाठी चार्ज होगा, डंडे से मारेंगे और क्या करेंगे। अभी उनकी सरकार है, कुछ भी कर सकते हैं, हम लोग क्या कर सकते हैं। जब वोट देने का टाइम आएगा तो आएंगे, हाथ जोड़ेंगे, मुझे पहचानते नहीं, लेकिन आज मीडिया वालों के जरिए वो हम लोगों को नहीं पहचान रहे, इसी अंगूठे से जीतते हैं वो लोग।
मकान मालिक किराया मांग रहा था, उसने कमरे में ताला डाल दिया, सारा कुछ बंद कर दिया, फिर मुझे भागना पड़ा वहाँ से। क्या करते,
इतनी दूर चल के आते फिर उतना ही भगा देते हैं कि जाओ जहाँ से आए हो वहाँ जाओ। वैसे कि हम इंसानी, हम कोई जानवर वानवर है जो हमें भगा रहे हैं।
ट्रेन नहीं जा रही है, ट्रेन तो वो जो उसने रिजर्वेशन करवाया है पाँच पाँच हजार रुपये टिकट है उसका। हम लोग गरीब आदमी, हम क्या करेंगे।
बड़े लोग हैं जिनके पास पैसा है, दो हज़ार तीन हज़ार का टिकट एक है, उनको टिकट वो उन लोग को टिकट मिल रहा है, दस मिनट में पूरी सीटें फुल।
पानी मांगे तो पानी भी नहीं पिला पाया, बोला अभी मेरा हैंड में नहीं हो, मेरा हैंड में आओगे तब मैं खाना खिलाएंगे, तब पानी पिलाएंगे।
एकदम सहारा छूट गया है, जीने का उम्मीद जो कि क्या होगा नहीं होगा, हम लोग कुछ जान हथेली पे देख के जा रहे हैं।
नमस्कार दोस्तों, migrant workers की स्थिति तो आप सबके सामने ही है। मेरी आपसे एक विनती है, अगर आपको कोई भी ऐसा इंसान इस स्थिति में मिलता है तो उसकी सिर्फ फ़ोटो या वीडियो ना बनाएं, उसकी हेल्प ज़रूर करें। अगर फाइनेंशियल हेल्प पॉसिबल नहीं है तो खाना पानी देकर, अगर खाना और पानी देना पॉसिबल नहीं है तो एटलीस्ट उसको दो चार किलोमीटर आगे तक जाने में कुछ सहायता करके। अगर आप और भी बड़ा कदम उठा सकते हैं तो उनके लिए बसेज अरेंज कीजिए। और एक चीज़ है जो हम लोग घर से बैठे बैठे कर सकते हैं, और वो है सवाल उठाना। सवाल उठाना कि इन लोगों की ये स्थिति क्यों है, इनको इनके गांव, इनके घर तक पहुंचने में मदद क्यों नहीं की जा रही, इनकी हिस्से की चीज़ें, राशन पानी, जो चीज़ें वादे किए गए हैं वो इन तक क्यों नहीं पहुंच रही हैं। आप खुद सोचिए, अगर किसी इंसान को घर बैठे बैठे पैसा मिले, खाना मिले, पानी मिले, राशन मिले, तो वो क्या सैकड़ों किलोमीटर्स ऐसी अधमरी हालत में जाना चाहेगा? कुछ लोगों तक ज़रूर पहुंच रही होंगी, बट हर किसी तक नहीं पहुंच रही। सिर्फ खाना पानी सब कुछ नहीं है, जिन कमरों में ये लोग रहते हैं उनका किराया कौन देगा? इनके साथ इतनी बदसलूकी क्यों की जा रही है? क्यों जो लोग खुद पैदल चल के जाना चाहते हैं, आपसे कुछ सहायता भी नहीं मांग रहे, उन पर डंडे क्यों बरसाए जा रहे हैं? हमारे अपने migrant workers की आवाज़ बनिए, सवाल उठाइए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। धन्यवाद।
मुश्किलों की इस घड़ी में तू सहारा रे।